नमस्कार दोस्तों, आज 7 जुलाई 2019 को आपका CTET का पेपर था। उम्मीद है कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से पेपर किया होगा और ज़रूर से ज़रूर आप CTET की परीक्षा को उत्तीर्ण करेंगे अच्छे नंबरों के साथ। कट ऑफ जो है उसके, उससे ऊपर नंबर आप लोग प्राप्त करेंगे। इससे संबंध हम लोग जो जिस विषय को अभी समझने और पढ़ने वाले हैं, जिस, जिन प्रश्नों का हल निकालने का प्रयास किया जाएगा, वह टॉपिक है चाइल्ड डेवलपमेंट का और यह लेवल है प्राइमरी वन टू फाइव का। Set Q का क्वेश्चन है। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि लगभग 90 परसेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसा मैंने आप लोगों को क्लास में या वीडियो के माध्यम से पढ़ाने का प्रयास किया था। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, आपके लिए सौ प्रतिशत उपयोगी सिद्ध होगा। मैंने कई बार अपनी क्लास में भी बताया है, जिस प्रकार से इन पेपर्स का एनालिसिस करने के बाद जिन बातों को आप ध्यान से समझ सकते हैं कि सीधे प्रश्न कम पूछे जाते हैं, आपको अच्छे से टॉपिक को पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, आप वन लाइनर क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन, दो सौ क्वेश्चन बना लीजिए, आप परीक्षा में अच्छे नंबर नहीं ला सकते जब तक आप डिटेल में उन टॉपिक्स को अच्छे से नहीं पढ़ते। तो आप ये बात समझ लीजिए, टॉपिक को पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, संबंधित प्रश्नों को जरूर से जरूर हल करिए। यही प्रयास हम लोगों ने अपने वीडियो में कर आ, किया है कि जो भी टॉपिक हम लोग पढ़ते हैं, चाहे समावेशी शिक्षा पढ़ा तो समावेशी शिक्षा को पूरा पढ़ा, अच्छे से समझा और साथ में उससे संबंधित जो प्रश्न पूछे गए उनको भी हल किया, जिससे ये समझ में आ जाता है कि प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। चलिए आगे शुरू करते हैं। आप प्रश्न का एनालिसिस देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन सही रहे। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित संरचना में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 किसकी वकालत करता है? तो समावेशी शिक्षा की वकालत करता है। बाकी जो बच्चे कंफ्यूज हुए मुख्य धारा शिक्षण पर, तो मुख्य धारा शिक्षण में ये बात होती है कि कुछ समय के लिए ही रखा जाता है, बाकी सामान्य बालकों के साथ में विकलांग बालकों को। बाकी समावेशी शिक्षा आप जानते हैं कि, और दूसरा ऑप्शन इसका दूसरा क्वेश्चन कह भी रहा है कि नियमित, एक नियमित विद्यालय व्यवस्था में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार समावेशी शिक्षा की बात होती है। ठीक है, और यही बात दो हज़ार नौ की शिक्षा का अधिकार अधिनियम में कही जा रही है। ठीक है, अगला तीसरा क्वेश्चन, एक शिक्षक को चाहिए क्या, कैसे चाहिए कि वह यह संप्रेषित करे कि वह कक्षा कक्ष में सभी संस्कृतियों का सम्मान करती है और महत्व देती है। ये बात आप समझ लीजिए, शिक्षक कभी भी संकीर्ण मानसिकता का नहीं हो सकता, किसी विशेष संस्कृति समुदाय को बढ़ावा दे बिल्कुल नहीं देना चाहिए उसे, न दे, न ही वह शिक्षक हो पाएगा जो ऐसा कर पाता है। दूसरी बात कही गई, विभिन्न विविधताओं और संस्कृतियों को की अनदेखी बिल्कुल नहीं हो सकती, ये ही आपका तीसरा ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है। फोर्थ में अपने एक बच्चे प्रभावी रूप से सीखते कब सीखते हैं? जब वह अधिगम प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। ठीक है, तो ये चौथा ऑप्शन का चौथा क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन सही है।
चार क्वेश्चन हो गए। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि बच्चों को कक्षा में प्रश्न प्रश्न पूछने के लिए क्या करना चाहिए? अनुमति देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए, प्रेरित करना चाहिए। और एक बात और इससे संबंधित प्रश्न आता है, आइए बात उठ ली। कई बार आप लोगों ने शिक्षक चूँकि होने वाले हैं आपके क्लास में, कई बार बच्चे ऐसे होते हैं जो अधूरे उत्तर के साथ कई बार खड़े हो जाते हैं, प्रश्न को कम सुन करके अपना उत्तर देने का प्रयास करते हैं, तो उनको आपको डांट कर बैठाना नहीं है, ठीक है। ऐसे बच्चों को अगर आप ठीक से पढ़ो या ऐसा करके आप अगर उनको डांट कर बैठा देंगे कि पहले पूरा पढ़ लिया करो तब बताया करो, अगर ऐसा अगर हम करते हैं तो उनमें ये मनोवैज्ञानिक अध्ययन की बात है कि उनमें फिर से सक्रिय रूप से प्रतिभाग करने की, जो आपकी क्लास में सक्रिय रूप से प्रतिभाग करते हैं, वो उनकी जो योग्यता है या उनका जो मनोवृत्ति है वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए सदैव प्रेरित करना चाहिए, ठीक है। अगर वो उल्टा सीधा जवाब भी दे रहे हैं तो उनको दुरुस्त करना चाहिए। अभी आगे उसका क्वेश्चन भी आया है कि बच्चों की गलतियाँ कैसे करते हैं। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से एक मुख्य प्रक्रिया नहीं है जिसके द्वारा सार्थक अधिगम घटित होता है? तो लगभग सारे हैं, निर्देशन और संचालन नहीं है। सेवेंथ क्वेश्चन जो था वो मिलान से संबंधित था, तो उसको मैंने सही सही मिलाने लिख दिया है। प्रतिभाशाली बालक होंगे जो शीघ्रता से सीखेंगे, ठीक है। अधिगम अशक्तता, धारा प्रवाह में पढ़ने की कमी जो होती है, सृजनात्मक बालक ही मूल समस्याओं का हल निकाल सकते हैं। जो साइंटिस्ट हैं वो सृजनात्मक ही लगभग होते हैं, ठीक है। अवधान यानी ध्यान की कमी किसकी होती है? जो विचलित जल्दी होता है, ठीक है। तो आंसर वन आपका सही है उसमें। एट्थ क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, बच्चों की गलतियाँ अधिगम का एक पार्ट हैं जो उनके विचारों की अंतर्दृष्टि है। ये CTET 2015 का क्वेश्चन है, ये देखिए पूछा गया है, इसको मैंने पढ़ाने का प्रयास आप लोगों को किया था। बच्चों की त्रुटियाँ कौन सा एक उनके सीखने की प्रक्रिया का अंग है, तो सीखना मतलब अधिगम की प्रक्रिया का एक भाग है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का दूसरा ऑप्शन सही होना चाहिए। आगे आते हैं, क्या कह रहा है, देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन, मूल्यांकन। लगभग पढ़ाया सारी चीज़ें ये मैंने आपको बताई हुई हैं। मूल्यांकन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होता है जो सतत चलता है, व्यापक रूप से चलता है और अंत में भी किया जा सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं संरचनात्मक दृष्टिकोण से अधिगम क्या है। संरचनात्मक दृष्टिकोण से अधिगम अधिगम बिल्कुल वही है जो व्यवहार में होने वाला परिवर्तन है, जो किसके आधार पर किसके परिणाम के स्वरूप होता है, अनुभव के परिणाम के स्वरूप देखा जाता है। ये बात मैंने बहुत ही आपको अच्छे तरीके से समझाई थी। जब शिक्षक को विद्यार्थियों एवं उनकी योग्यताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास होता है, जब आप आप, आप एक शिक्षक हैं, अगर आप जानते हैं कि मेरे बच्चे या मेरे क्लास में जो विद्यार्थी बैठे हुए हैं उनकी योग्यता का के बारे में आप सकारात्मक रूप से सहयोग कर रहे हैं, तो बच्चे भी आपके क्लास में सीखने के लिए सदैव उत्सुक और प्रेरित रहते हैं, ठीक है। ये चौथा ऑप्शन इलेवेंथ क्वेश्चन का सही है।
ठीक है, मेरा मतलब सिर्फ आंसर की देना नहीं है, प्रश्नों को समझना है जिससे आप अगली परीक्षा में भी बैठें तो उनको समझ सकें। ठीक है, ये एक प्रकार का पेपर एनालिसिस है, ना कि आंसर की कहा जाए। ठीक है, तो आंसर की तो अथॉरिटी ही देगी। बार ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कहता है कि समस्या का समाधान करने के लिए सक्षम बनाने कैसे बनाएंगे आप बच्चों को। ठीक है, तो आप एक प्रकार के प्रश्न हल करा देंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। कुछ क्वेश्चन याद करा दीजिए, बिल्कुल ऐसी बात नहीं। समस्या समाधान के लिए योग्य बनाना है बालकों को, तो आपको बच्चों को समस्या समाधान के बारे में जो सहज अनुभूत, सहज रूप से वो अनुमान लगा रहे हैं और बहुविकल्प के लिए उनको प्रोत्साहित करना चाहिए। ठीक है, वह विधियाँ जिनके लिए विद्यार्थियों की स्वपहल और प्रयास शामिल हैं, तो वह अधिगम केंद्रित विधि होती है। नीचे दी हुई किस स्थिति, अब देखिए दो इन, इस स्थिति में दो बातें हैं, एक में वो समझ रहा है, एक में वो अपने भाव व्यक्त कर रहा है। देखिए कैसे, जो विद्यार्थी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते वह महसूस करते हैं, यानी महसूस करते हैं कि वे पर्याप्त रूप से अच्छे नहीं हैं, यानी वो चीज़ों को समझ रहे हैं और हतोत्साहित महसूस करते हैं, तब उनके उनमें बिना प्रयास के कार्य को छोड़ देने की संभावना है। तो ये लगभग चौथा क्वेश्चन है, संज्ञान और संवेग अलग नहीं है। पांचवा क्वेश्चन का चौथा क्वेश्चन बिल्कुल डेड श्योर है, ये भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। ठीक है, वीडियो भी इसके संबंध में मैंने डाली थी। जीन पियाजे के सिद्धांत का मुख्य प्रस्तावक क्या है कि बच्चों की सोच गुणात्मक रूप से वयस्कों में भिन्न होती है और ये सक्रिय ज्ञान के सक्रिय निर्माता के रूप में माने जाते हैं। जीन पियाजे साहब बच्चों को सक्रिय ज्ञान के निर्माता भी मानते हैं। ठीक है, तो ये सिक्सटीन क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन सही है। आगे आइए सेवनटीन में चलते हैं। जेंडर क्या है? जेंडर क्या है? जेंडर एक जैविक निर्धारक है। सामाजिक जेंडर रूढ़िवादिता अगर क्वेश्चन होता तो सामाजिक संरचना होती। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा, ये तीसरी बार क्वेश्चन आया है, जान लीजिए आप। ठीक है, मैंने वीडियो में आपको बताया भी था। चौथा ऑप्शन इसका सही है, विकास का मतलब सभी सभी आयामों में। ठीक है, बुद्धि के बारे में निम्नलिखित में से कथनों में से कौन सा सही है? देखिए, मैंने आपको बुद्धि के बारे में भी एक बार बता, बात बताई थी, कई सारे सिद्धांत बताने के बाद आप, मैंने कहा था कि मल्टी इंटेलिजेंस आपके सिलेबस में है। आपको बुद्धि के जो कथनात्मक प्रश्न होंगे उनका हल करते समय इस बात का ध्यान रखना होगा कि जो ऑप्शन आपको मल्टी डायमेंशनल या बहु बुद्धि के बारे में बता रहा होगा, हो सकता है वो ऑप्शन सही हो। तो मेरे हिसाब से उन्नीस का तीसरा क्वेश्चन सही होना चाहिए। आगे देखते हैं, प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस तरीके से देखा जाता है? बिल्कुल सक्रिय अन्वेषक के रूप में देखा जाता है। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए। ट्वेंटी वन देखते हैं क्या है। लेव वाइगोत्स्की, बहुत अच्छे से मैंने आपको पढ़ाया था, दो बातें इसमें बताई थी, दोनों क्वेश्चन आए हुए हैं। एक बात मैंने बताई थी, बालक सामाजिक अधिगम से सीखता है, वह अपने बड़ों से सीखता है, अपने अध्यापक से सीखता है, अपने साथी के साथ भी सीखता है। ठीक है, जो विभिन्न कई दोस्त होते हैं जो जिनकी मैथ अच्छी होती है, जिनकी हिंदी अच्छी होती है, वो उन बात उन लोगों के साथ भी सीखा जाता है। लेव वाइगोत्स्की ये बात कहते हैं। तो एक बात ये कह रहे हैं, सामाजिक गतिविधि है अधिगम। ठीक है, दूसरी क्वेश्चन भी आया हुआ है, अभी आगे बढ़ेंगे तब देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व क्रियात्मक अवस्था काल बच्चों को विश्लेषित विशेषित करता है? ठीक है, पूर्व संक्रियात्मक या पूर्व प्रक्रियात्मक जो काल है वो विचारों की अनुत्क्रमणीयता के बारे में बताता है। देखिए रिवर्सिबिलिटी नहीं हो पाती, ठीक है। एट इंटू टू उसको करना सिक्सटीन, तो सिक्सटीन तो आया है लेकिन सिक्सटीन को फिर से फैक्टर करने में उसको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो रिवर्सिबिलिटी नहीं होती, इसलिए यह रिवर्स इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट है, ठीक है। आप किताब में पढ़िएगा, उसमें ये क्वेश्चन और ये मैंने बताया भी है आपको। बच्चों और उनके अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, ठीक है। तो दूसरा और चौथा ऑप्शन मुझे लगभग कुछ इसमें लग रहा है, लेकिन ठीक है, जैसा कि सक्रिय अन्वेषक कहे जा रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं और सीखने में सक्षम होते हैं, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का फोर्थ क्वेश्चन, चालक विकास में आप देखिए विकास क्रियात्मक विकास से संबंधित है। इसमें वह विकास संबंधित होता है जिसमें शरीर के अंगों पर व्यक्ति का नियंत्रण होना मांसपेशियों के माध्यम से शुरू होता है, तो यह उससे संबंधित चालक विकास है। फिर भी चालक विकास का क्रम मतलब विविधताएं होती हैं, वो हम लोगों ने विकास में भी पढ़ी थी कि बालक में विविधताएं देखी गई है विकास में, लेकिन एक निश्चित क्रम का पालन करते हैं। तो वह निश्चित क्रम कौन हो सकता है? तो वह निश्चित क्रम सामान्य से विशिष्ट की ओर बात, बात बताई गई है, और वह क्रम दो प्रकार के होते हैं, मस्तकोन्मुखी और निकट दूर। लेकिन इसमें पूछा है इसने कि चालक विकास का क्रम कहाँ से कहाँ तक होता है, ठीक है। तो वैसे सामान्य से विशिष्ट होता है, तो मेरे हिसाब से दूसरा ऑप्शन सही होना चाहिए, सूक्ष्म स्थूल से सूक्ष्म की ओर, अपरिष्कृत से सूक्ष्म यानी फाइन, ठीक है। तो चौबीस ये एकदम फाइनल आंसर की नहीं है, देख लेंगे उसमें अगर क्या कहते हैं। आगे देखिए जन क्वेश्चन हो गया आपका ट्वेंटी फोर। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है? ट्वेंटी फाइव वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती है उसे क्या कहते हैं? तो संक्रमण मतलब वह वह अवस्थाएँ या वह व्यवहार वह उन अवस्थाओं में भी प्रदर्शित करना शुरू करे तो वह मध्य बाल्यावस्था या उत्तर बाल्यावस्था हो सकती है, ठीक है। जीन पियाजे के अनुसार बताया था आपको, ज्ञान को संरचित कर सक्रिय रूप से करते हैं, चौथा ऑप्शन सही है। ट्वेंटी सेवन क्या कह रहा है कि मौखिक संवाद, जो ये भी बात मैंने वाइगोत्स्की को पढ़ाते समय आपको बताई थी, दोनों बातें, कि वह व्यवहार जो बालक जिस वह वार्ता या वह भाषा जो व्यक्ति के व्यवहार को नियंत्रित करती है वो प्राइवेट स्पीच कहलाती है, ठीक है, आंतरिक संभाषण कहलाती है, जिसे व्यक्तिगत वार्ता और प्राइवेट स्पीच आपका इंग्लिश में ऑप्शन दिया हुआ था, ठीक है। हमेशा कंफ्यूज होने की स्थिति में आप इंग्लिश ऑप्शन को चूज़ किया करिए, ठीक है। इसलिए मैं दोनों भाषा में आपको पढ़ाया था कि इसकी प्राइवेट स्पीच भी लिखाई थी और आंतरिक संभाषण भी लिखाया था। चलिए ट्वेंटी एट क्या कह रहा है कि खिलौने, पहनावे की वस्तुएँ, घरेलू सामग्रियाँ, व्यवसाय और रंगों को लेकर एक विशिष्ट लिंग के साथ संबंध, लिंग के साथ संबंधित करना, ये क्या प्रदर्शित करेगा? आप ये वही बात है कि ये खिलौना लड़कियाँ खेलती हैं, ऐसे खिलौने लड़के खेलते हैं, ऐसा पहनावा लड़कियाँ पहन करती हैं, ऐसा पहनावा लड़के करते हैं। तो यह सब कुछ किससे संबंधित है? जेंडर रूढ़िवादिता से संबंधित है, ठीक है। और इसको आपको मैंने एक बार फिर सारे लगभग सारे क्वेश्चन मैंने बताए हैं आपको। और जैसा कि बच्चों ने भी, छात्रों ने भी फ़ोन करके बताया कि सर लगभग वही पूछा गया जो आपने पढ़ाया था, तो उससे एक बस ऐसा कुछ नहीं है, बस मैंने एक आपको सहयोग करने का प्रयास किया था। आगे देखते हैं क्या है। ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन क्या कहता है कि एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में बालक जो आता है वो अपने अनुभवों को साथ में लेकर आता है। तो आप ऐसा नहीं है कि उनके सारे अनुभवों को एकदम अस्वीकार कर देंगे, उनको उनके अनुभवों को शामिल करिए और आगे का अध्ययन चालू करिए। तो उनतीस का तीसरा ऑप्शन सही होना चाहिए। चौथा क्वेश्चन बिल्कुल आपको एकदम डिक्टो बताया था मैंने कि वह अवस्था जब बालक नैतिक नियमों, जो नियम बनाए गए हैं, जो कानूनी नियम हैं, उनका उल्लंघन करने की जब बात होती है तो वह सर्वतिक सार्वभौम नैतिक सिद्धांत अभिन्यास कहलाता है, ठीक है। और हिंज की दुविधा के बारे में मैंने आपको बताया था कि कोहलबर्ग ने बच्चों को जब उनका साक्षात्कार किया तो उनके सामने एक हिंज की नैतिक दुविधा की स्थिति बताई थी, ठीक है। और वही कहानी इसके सामने यहाँ पर लिखी हुई है। और ये देखिए इसका ऑप्शन आंसर, इसका एक किताब भी है, उसमें भी लगभग ऐसी ही बात दी हुई है कि अगर वह चुराएगा औषधि तो अपने आप को नियंत्रित करना पड़ेगा और ईमानदारी के मानक के अनुरूप नहीं होगा, और वह आंसर आपका सर्वतिक नीतिपरक सिद्धांत उन्मुक्ता है। तो लगभग क्वेश्चन इसका आंसर यही होना चाहिए, सार्वभौम नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब मुझे लग रहा है कि आपने लगभग सारे सही ऑप्शन सही किए होंगे और फाइनल ANSWER KEY का वेट करिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपके लिए ज़रूर से ज़रूर ये चैनल जो भी आपको मैं इन्फॉर्मेशन या डेटा प्रोवाइड करने का प्रयास करूँगा, टॉपिक से रिलेटेड मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन, जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं डिफरेंट स्टेट्स में टेट से CTET के, उनको एनालिसिस करने के बाद ही मैंने किसी टॉपिक को पढ़ाना का वीडियो डालता हूँ। तो आपको ज़रूर से ज़रूर यह वीडियो या चैनल आपको फ़ायदेमंद होने वाला है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।